बुड मॉर्निंग भारत देखने हैं आप और मैं हूँ आप सबके साथ अनूप मेरे साथ इस बुलिटन में मेरी सयूग एंजली भी होगी लेकिन खबरों की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात शाय उन बड़ी खबरों की जिन पर आज जिन भर हमारी नजर रहने वाल डॉक्टरों को सुप्रीम आदेश आ गया सुप्रीम कोट ने पिछले एक मैने से विरोध प्रदर्शन करें डॉक्टरों को काम पर लोटने का आदेश दिया शाम पांच बजे तक काम पर लोटना होगा वह देखिये बहराइच में भेडिये के आतंक से परशान जो ग्राम में देखिये आस्मानी आफत का कहर देखने को मिला है इससे जोड़ी अफडेट भी आपको बताएंगे तुम ही पड़ोसी देश पाकिस्तान की भी बात करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे चौतरफा संकटों से पाकिस्तान पूरी तरीके से घिर गया है इन शे तस्व जो इस मामले में जांच परताल करी है और साथी साथ यूपी एटियस भी पूछताच कर रही है संदिग्दों से क्योंकि जो साजश रची गई ट्रेन को डिरेल करने की उसको लेकर के आप जांच तेज हो चुकी है और आप बेनाईये की टीम इस पूरे मामले की जांच कर दरसाल जो हाथसा होते होते टल गया ट्रैक पर भरा सिलंडर रख का ट्रेन को उतारने की पूरी साजश रची गई थी और समय रहा जिससे ये बड़ा हाथसा टल गया और सूझ बूज के साथ देखे यहाँ पर पुलिस की टीम ने इस सिलंडर को खाली करवाया लेकिन ये बड़ा हाथसा हो सकता था ट्रेन को ब्लास्ट करने की उसको डिरेल करने की पूरी साजश थी इसके बाद NIA की जाच तेज हो चुकी है तो देखे पिछले कुछ दिनों से रेल हाथसों की संख्या बढ़ गई है कभी ट्रेन डिरेल हो रहे तो कभी डिरेल करने की साजश चुरची जा रही है कुछ ऐसा ही हुआ है कानपूर में जहां ट्रेन को पट्री से उतारने की नहीं बलकि ट्रेन को ब्लास्ट कर उडाने की साजश सामने आई है आखिर कौन है वो दुश्मन जो ट्रेनों को पल्टाने ब्लास्ट करने जैसी साजश शिरा चराया है इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में आठ सितंबर की राज जो पुलिस को मिला उससे कई सवाल खड़े हो रहे हैं आचानक रेल की पटरियों पर सिलेंडर पोतल में पेट्रोल लोहे की रोड लकडी के खंबे एलोई विल के रीम जैसी चीजे मिली तो जाहिरतों पर आशंका बढ़ती है कि क्या देश में रेल हाथसों के लिए पटरियों पर साजिश रची जा रही है अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या इस घटना के पीछे भी आतंकी संधनों का हाथ है सवाल ये भी कि क्या देश में बड़ी आतंकी साजिश को अंजाम देने की कोशिश की जा रही है और इसके लिए टार्गेट ट्रेनों को किया जा रहा है सवाल कई और भी है लेकिन आप ये ओडियो सुनिये जो पाकिस्तानी आतंकी फरहत तुल्ला घोरी का है कुछ दिन पहले ही इस पाकिस्तानी आतंकी पादी ने ट्रेन को निशाना बनाने की तक्रीर दीती और अब कानपूर में या तिनों से वरी ट्रेन को अड़ाने की बड़ी साजिश का खुलासा हुआ है लाजिस्टिक याने फौज और पॉलिस के सहूलती निजाम को तबाह करना हमलो नकल के जराय याने ट्रांसपोर्ट को तबाह करना रेलवे लैन को सबोताज करना इस तरह के अमल से दिश्मन को अक्तिसादी नफसान भी पहुँचेगा और इनके अंदर अफरा तफरी फैलेगी आतंकिस्तान में बैठा आतंकी खोरी प्रोपोगेंडा ओडियो वाइरल कर रेल जिहाब करने की तक्रीर दे रहा है उसकी भड़काओं और नफरती बातों का ही नतीजा है कि कानपुर में कालंदी एक्सप्रेस कुलेकर एतनी बड़ी साजिश रची गई क्योंकि जिस तरह ट्रैक के पास सिलेंडर, माचिस, पारूद और पेट्रोल परामद हुआ उससे आशंका तो यही जताय जा रही है कि एक बड़ा धमा का करने की साजिश था निश्ची तोर पर साजिश है ये बड़ी साजिश है और इस तरह से सिलेंडर गैस पर रखना ये बहुत बड़ी सरारत की गई है और इसको हम लोग उसी रूप मिले रहे हैं और उसका हम लोग कोशिश कर रहे हैं सिगरिय नरण कर रहे हैं ये साजिश है अब मैं फिर आरोप लगा रहा हूँ कांग्रेस की जुबान अगर इस पर बंद है इसका मतलब भारत कांग्रेस पार्टी राहूल गांधी ने कांग्रेस ने एक टूल कीट बनाया है भारत के ट्रेन वो ट्रेन तो गोधरा बन जाता आग लगती सेंकरों लोग मारे जाते निश्य तोर पर ये साजिश है पूरे मामले के जाँच हो रही है रिरासत में लियागे लोगों से पूसदाच और शानदीन की जा रही है इस पूरी घटा को लेकर कई एजंसियां काम कर रही है खासकर एनाया को जाँच की जिबनारिस कौब दी गई है इसके लिए 5 लोग से लेकर इनाया इस मामले में तफ्रीश कर रही है सच सामने आकर रहेगा वगर सियासत भी दोर पकड नहीं है भारतिय जन्ता पार्टी के स्टैंडर्ड के अनुसार गिरीराज सिंग को नेता होगा हम लोगों के हिसाब से वह इस लायक भी नहीं है कि उसकी कही वही किसी भ पर कोई प्रतिक्रिया भी दी जाए वह केवल केवल भारत सरकात मोधी सरकात अपने आपको बचाने की कोशिश कर रही है यह कोई संयोग नहीं है बलकि एक साजिशी परियोग दिखाई पड़ता है साजिश के आकां आका कहां पर हैं उनके तह तक जाने की जरूरत है यह वक्त सियासत का नहीं सावधानी का है जो भी डिरेल की साजिश चुराच रहा है चाहे उसके तार पाकिस्तान तक क्यों नहों गुद्थिस को जाकर पुरेगारों को सलाकों तक पहुंचाया जाएगा वेरो रिपोर्ट रिपाप्लिक ठाट और धर कोलकाता रेप मर्डर मामले से जुड़ी एक ख़बर आपको बता रहे हैं दरसल सुप्रीम कोट ने डॉक्टर्स को काम पर लोटने क्या देश दिया है उन्हों न काये कि शाम पांच बजे तक डॉक्टर्स कामपर लोट जाए उसके ख़लाब कारवाई करें अगर डॉक्टर कामपर नहीं लोटने हैं क्योंकि करीब एक महिने से डॉक्टर हरताल पर है जिस तरह से कोलकाता में फ्रेणी डॉक्टर्स के साथ रेप और मर्डर क मामला सामने आया था उसके बाद से तमाम डॉक्टर्स में आक्रोश है और लगातार एक महिने से प्रदर्शन भी जा रही है और इसके बाद सुप्रीम कोड का यदा आदेश कि पाँच बज़े तक काम पल लोट चाएं डॉक्टरों के प्रदर्शन पर सक्त सुप्रीम कोड डॉक्टर्स को काम पर लोटने का अंदर देश शाम पाँच बज़े तक काम पर लोटे डॉक्टर्स काम पर नहीं लोटे तो होगा आक्शन डॉक्टर्स को सुरक्षा दे राज्य सरकार कोलकाता के आज़ी कर अस्पताल में ट्रेनी लेडी डॉक्टर के रेप और मर्डर मामले पर प्रदर्शन करे डॉक्टरों को लेकर सुप्रीम आदेश आ गया है सुप्रीम कोट में हुई सुनमाई के दोरान कोट ने डॉक्टरों को आज शाम पांच बजे तक काम पर लोटने का फरमान सुना दिया है और साफ कर दिया है कि अगर डॉक्टर्स तैस समय पर काम पर नहीं लोटे तो उनके खिलाब राज्य सरकार कारवाई कर सकती है सुप्रीम कोट ने फिर से CBI को बोला कि फ्रेस स्टेटस रिपोर्ट फाइल करने के लिए एक तरीके से जो इन्वस्टिगेशन था पहले का उस पर सवालिया निसान उठाया है और जितने भी डॉक्टर्स हैं उनको काम पर वापस आने के लिए बोला है कि आप वापस आ करके फिर से क्योंकि आप बहुत ही जिम्यदार एक डॉक्टर का रोल होता है तो इसलिए उनको वापस आने की बात कही है वहें इस मामले के जांच करें सिवियाई को कोट ने फ्रेस स्टेटस रिपोर्ट देने को कहा है इस दोरान सुप्रीम कोट को बताया गया कि डॉक्टर्स धरे सहमे हैं उने धमकिया मिल रही है उनके लिए अस्पताल में ववस्थाएं नहीं है जिस पर सुप्रीम कोट ने राज्य सरकार को डॉक्टरों को सुरक्षा देने का निर्देश दिया और कहा कि आरजी कर कम्ला है हम के रहे हैं कि इनको प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए उनके पास कमरे होने चाहिए मेर के साथ अलग सीसी टीवी होनी चाहिए की आरजी कॉर्म में सीईस सेफ होनी चाहिए उसका बंदोबस बहुत अच्छा होना चाहिए आपको बताने कि 9 अगस्ट को कोलकता के आरजीकर अस्पताल में हुए 20 डॉक्टर के रेप और मडर के बाद सही देश भर के डॉक्टर विरोध प्रदर्शन कर रहे है ऐसे में पिछले एक मेने में मेडिकल सिवाओं पर काफी असर पड़ा अकेले बंगाल में इलाज के आभाव में 23 लोगों की मौत हो गई अब सुप्रीम कोट के आदेश के बाद उमीद की जा रही है कि डॉक्टर काम पर लोटेंगे और स्वास्त वेबस्थाएं एक बार फिर पट्री पर लोट आएगी वेरो रपोर्ट, रपुब्लिक आरा